नमस्कार बच्चो आज हम आपके व्यवसाईक अध्यान के पुस्ता का आठमा अध्याई व्यवसाईक वित्त के शुरूत शुरू करने जा रहे हैं बच्चो यह एक लंबा लेकिन बहुत ही महत्वपूर अध्याई हैं जैसा कि आप नाम से ही थोड़ा समझ गए होंगे कि इस अध्याई में हम व्यवसाई के वित्त की बात करने वाले हैं वित्त अर्थात पैसा अर्थात व्यवसाई में लगाया गया कोश या उसमें निवेश की गई पूंजी अब ये तो आप सबको पता ही है कि वित्त या पैसा किसी भी व्यवसाई के लिए शायद सबसे महत्वपूर चीजों में से एक है एक व्यवसाई करने के पीछे का मुख्य उदेश्य भी यह होता है कि पैसा कमाया जाए वेवसाय चलाने के लिए पैसा चाहिए, वेवसाय चलाकर उससे भी वापस हमें पैसा ही चाहिए तो वेवसाय में पैसा या वित्त सबसे जरूरी चीजों में से एक हो गई इसकी आवश्यक्ता कई बार वेवसाय शुरू करते ही होगी कई बार उसके बाद भी पड़ेगी समय समय पर इसके आवशक्ता पड़ती रहती है चाहे वो मशीनरी फरनीचर आदी खरीदने के लिए हो या दिन परती दिन के खर्चों को पूरा करने के लिए जैसे की कच्चा माल खरीदना, कर्मचारियों को वितन देना आदी दें मैटा जासकता है स्थाई पूंजी वह कार्यशील पूंजी स्थाई पूंजी वहुआ है जो व्यवसाई में लमबे समय के लिए लगाई जाते है तो इसम hardware के मशीनरी, nबरां अधि संतियों में लगाया जाता है इसे एक बार इस पूंजी को लगा कर फिर बार बार इसे बदला नहीं जाता ये एक स्थाई रूप से लगाई गई पूंजी होती है जैसा कि वेवसाय के संपत्तियों में लगाया जाता है कार्यशील पूंजी वह पूंजी है जो वेवसाय के दिन प्रति दिन के कार्यों में आवशक धन के लिए चाहिए होती है चाहे वो कच्छा माल खरीदना है चाहे कर्मचारियों को वेतन देना हो ऐसे जो दिन प्रति दिन के कार्य है इसके लिए जिस पूंजी के आवशकता पड़ती है उसे कार्यशील पूंजी कहा जाता है अब बात करते हैं पूंजी के श्रोत की अभी तो हमने बात की कि पूंजी दो प्रकार की होती है स्थाई वो दूसरी कार्यशील है अब चाहे स्थाई हो या कार्यशील हो जब विवसाय को पूंजी चाहिए होती है तो उसे कहीं से उसे प्राप्त करना होता है तो जहां से हम पूंजी प्राप्त करते हैं वो पूंजी के श्रोत कहलाते हैं तो पूंजी के श्रोतों को अलग-अलग प्रकार से वर्गिकृत किया जा सकता है जैसे कि सबसे पहला अवधी के आधार पर पूंजी के शुरोतों को तीन भागों में व्यक्त किया जा सकता है दीरगवधी, मध्यवधी वा अलपवधी के शुरोत दीरग अवधी के श्रोत वो श्रोत कहलाते हैं जिनसे प्राप्त पूंजी पाँच वर्ष से अधिक समय के लिए विवसाय में उप्योग की जा सके है इसके अलावा जो पूंजी एक वर्ष से पांच वर्ष के बीच के लिए हो उसे मध्य अवधी पूंजी वजो पूंजी एक वर्ष से भी कम के लिए हो से अलप अवधी पूंजी का नाम दिया जाता है इसी प्रकार स्वामित्व के आधार पर वित्त के शुरोतों को स्वामित्व शुरोत या रिणगत शुरोत में वर्गिकरित किया जाता है जो पुन्जी व्यवसाई के स्वामियों द्वारा लगाई जाती है या यूँ कहलें कि जिस पुन्जी को लगाने वाले व्यवसाई के स्वामी कहलाते हैं वो पुन्जी स्वामित्व पुन्जी कहलाती है वो जो पुन्जी बाहर से रिन के रूप में प्राप्त की जाए उसे रिन गत कुन्जी या कोश कहा जाता है इसके अलावा पूंजी के शुरोतों के वर्गी करण का एक और आधार है कोश की उत्पत्ति या धन की उत्पत्ति यदि कोश या धन व्यवसाय के ही अंदर से निकाला जाए तो वो आंतरिक शुरोत कहलाता है यदि उसे व्यवसाय के बाहर से प्राप्त किया जाये तो वा बाहरी शुरोत कहलाता है तो इस प्रकार हमने देखा कि पूंजी के शुरोतों को तीन प्रकार से अलग-अलग वर्गों में बाटा जा सकता है आवधी के आधार पर, स्वामित्व के आधार पर, वह उनकी उत्पत्ती के आधार पर अब इन सभी आधारों से प्राप्त होने वाले अलग-अलग प्रकार के पूंजियों में से कुछ मुख्य पूंजी शुरोतों पर हम इस अध्याय में चर्चा करेंगे जिन मुख्य शुरोतों पर हम जचा करेंगे ये बहुत ही महतवपूर शुरोत है बच्चों मैं चाहूंगा कि आप इन पर ध्यान दे आप समझें कि ये क्या शुरोत हैं कहां से आते हैं वो इस शुरोत से पूंजी प्राप्त करने से क्या फायदा हो सकता है या क्या कम्या हो सकती है क्योंकि एक व्यवसाई चलाने के लिए जब उसमें पूंजी की आवशक्ता होती है तो व्यवसाई यहां देखते हैं कि यह जो अलग-अलग शुरोत हैं इनमें से किस शुरोत से पूंजी ली जाए उसके लिए हमें सभी शुरोंतों की गुण वह कम्या देखनी पड़ेंगी तो हम एक के करके इन सभी को देखेंगे सबसे पहला शुरोंत है संचित आए संचित आए का अर्थ होता है कि जब एक वेवसाई अपने वेवसाई में होने वाले लाब की राशी को पूरी तरह लाभांश के रूप में बाटने की बजाए यदि उसे बचाने लगे, उससे संचित करने लगे शेव करने लगे तो वह बचाई गई राशी, लाब में से बचाई गई वह राशी संचित आए काहलाती है जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि आए में से संचयत की गई राशी यह राशी व्यवसाई के बुरे समय में या किसी भी समय में बहुत अच्छे तरीके से उसके काम आती है क्योंकि यदि एक व्यवसाई के पास संचयत राशी है आए है तो उसे कई बार छोटी-मोटी जरूरतों के लिए बाहर हाथ नहीं फैलाना पड़ता है। आईए अब संचेत आये के कुछ मुख्य गुड़ों वो अब गुड़ों पर चर्चा करें। यदि हम पहले गुड़ों की बात करें। तो सबसे पहला और एक सरल गुड़ी यह है इसका, कि यहाँ पुणजी का स्थाइश रोत है। हमें इसे किसी को वापिस नहीं करना है न। यह हमारे व्यवसाय के लाब सही निकाली गई राशी है। तो यह हमारी राश्य यह से हमें किसी को वापस नहीं करना पड़ेगा। इसी प्रकार इस पर हमें किसी को ब्याज लाभान्ष या कोई भी अत्रिक लागत के रूप में कुछ भी नहीं देना पड़ता। तीसरा, क्यूंकि यह आंत्रिक शरोथ है, इसी लिए इसका उप्योग करने से विवसाय के संचालन वस्वतंतरता में कोई बाधा नहीं हाती। विवसाय का संचालन वस्वतंतरता उसकी लोचपूर्टा पहले की जैसे ही बनी रहती है। यह व्यवसाय को किसी दूसरे के उपर आश्रित नहीं करता इन गुड़ों के बाद यदि कुछ अब गुड़ों पर चर्चा की जाए तो सबसे पहली चीजी यह निकल कर आती है कि यदि एक व्यवसाय जरूर से जादा आय संचित करने लग जाए तो इसका अर्थिय होगा कि वह अंशधारकों को लाभांश कम दे रहा है बार बार इससे अंशधारकों में असंतोष पैदा हो सकता है क्योंकि अब उन्हें पहले से कम लाभांश मिलेगा तो जब वो असंतोष में होंगे तो इसका कमपनी के अंशों के बाजार मूले पर बुरा प्रभाव पड़ेगा दूसरा आपगुण है कि क्योंकि किसी भी वेवसाई में लाब की स्थिरता हमेशा समान नहीं रहती लाब कभी होगा, कभी नहीं, कभी जादा, कभी कम ऐसे में हम इस पर कितना आश्रित रहे, यह पूंजी का एक अनिश्चित शरोत बन जाता है इसके अलावा एक बहुत ही महतवपूर चीज इसमें ध्यान देने वाली यह है कि कई बार बहुत सी फर में इस पूंजी की एक आंतरिक छुपी हुई लागत पर ध्यान नहीं देते है हमें यह लगता है देखने में कि इस पूंजी की तो कोई लागत ही नहीं है यह सबसे बढ़िया पूंजी है, लेकिन ऐसा नहीं होता है इस पूंजी की भी एक छिपी हुई लागत है जिस पर ध्यान देना अनिवारी है वो लागत क्या है जब हम जरूर से ज़ादा लाब को संचित करने लग जाते हैं बचाने लगते हैं उसे अंशधारकों में नहीं देते तो धीरे धीरे अंशधारक असंतुष्ट होते हैं शेर बाजार में कमपनी के प्रती एक नकारात्मक भावना उत्पन होती है कि यह कमपनी अपने अंशधारकों को लाभांश नहीं देती है बहुत कम देती है धीरे धीरे इसके कारण कमपनी के अंशों की या शेर की मार्कित में या बाजार में कीमत गिरने लगती है जब अंशों की बाजार कीमत गिरती है तो अंततह इसका भारी नुकसान कमपनी के अंशधार को या स्वामियों को उठाना पड़ता है उनकी संपत्ती कम हो जाती है यह एक बहुत बड़ी लागत मानी जाती है जिस पर हमें ध्यान देना पड़ेगा इसलिए हम बहुत ज़्यादा आयको संचित नहीं कर सकते है तो बैचु यह था संचित है जो कि एक अच्छा श्रोत तो है लेकिन इस पर बहुत ज़्यादा आश्रित नहीं करना चाहिए क्योंकि दीर गवधी में यह नुक्सान भी दे सकता है अब आगे चलते हैं अगला श्रोत है व्यापारिक साख व्यापारिक साख एक व्यापारी द्वारा दूसरे व्यापारी को वस्त्मों वा सेवाओं के क्रय के लिए दी गए उधार की सुविधा को कहते हैं हम जानते हैं कि कई बार एक व्यापारी अपने व्यापारी के कच्चे माल या कई वस्त्मों या सेवाओं को किसी अन्य व्यापारी से उधार में खरीदता है इस उधार के सुविधा को व्यापारिक साख कहते हैं व्यापारिक साख बिना तुरंत भुगतान किये माल की आपूरती की निरंतरता बनाई रखती है इसलिए इसे एक अच्छा शुरोत माना जाता है हाले की यह एक अल्पकालीन शुरोत है आप वियापारिक श्रोत कई वर्षों के लिए नहीं प्राप्त कर सकते हैं, कुछ महीनों या दिनों के लिए होता है इसके मुख्य लाब इस प्रकार है, पहला यह बड़ा ही सुधा जनक, वो एक सतत श्रोत है क्योंकि आपके पूर्थी करता है, आपके जो वियापारी हैं, जिनसे आप सामान खरीते हैं, वो निरंतर आपको यह उधार प्राप्त करते हैं तो एक सतत यानी निरंतर श्रोत है दूसरा, यदि गराहक की साख की स्थिती का विकरेता को ग्यान हो यानि यदि मान लीजिए हम ग्रहक हैं हम एक व्यापारी से कच्चा माल उधार खरीते हैं और वह यदि हमें अच्छे से जानता हो उसे पता हो कि हमारी साख की स्थिति ठीक है तो वह हमें तुरंत साख दे देगा यानि कि यहाँ पूंजी का एक बड़ा ही शीगर प्राप्त होने वाला शुरूत है तीसरा यहाँ हमारे व्यवसाई की विक्री को बढ़ाए रखने वो आगे बढ़ाने में सहयता करती है क्योंकि इसके द्वारा हमें कच्चे माल के अच्छे से पूर्ती होगी तो हम अपने व्यवसाई में विक्री को निरंतर बना पाएंगे चौथा इस पूंजी से हमारे संपत्तियों पर सामाने तहक कोई प्रभार नहीं पड़ता यह कोई ऐसा रिण या लोन नहीं है जिसके लिए हमें अपनी संपत्तियां गेर भी रखनी पड़े यह थे इसके कुछ लाब यदि हानियों की बात करें या सीमाओं की बात करें तो सबसे पहले सीमा यह है कि कई बार जब व्यापारिक साख बहुत असानी से मिल जाता है तो कई फर्म इसके कारण अती व्यापार करने लगते हैं वो कुछ जादा ही कच्छा माल खरीत के जुटाने लगते हैं कुछ जादा ही वस्तुएं या स्टॉक जमा करने लगते हैं जो के फर्म के लिए जोखिम का कारण बंदते हैं दूसरा इस माध्यम से केवल सेमित कोश ही जुटाई जा सकते हैं, आप बहुत बड़ी संख्या मेरेंट पर आप नहीं कर सकते हैं। वो तीसरा या धन एकत्रित करने के अन्य शुरोतों के तुल्ला में अधिक खर्चीला माना जाता है। ये थे व्यपारिक शुरोत के लाबवाउस की कमिया। आईए अब बात करते हैं तीसरे शुरोत की। तीसरा शुरोत है लीज वित्तियन या लीज फैनांस। बच्चों, लीज एक प्रकार का अनुबंध या कॉन्ट्रैक्ट होता है। जिसमें एक पक्ष जो की किसी संपत्ती का स्वामी है, वो किसी दूसरे पक्ष को एक निश्चित भुगतान के बदले में वह संपत्ती इस्तमाल करने का अधिकार देता है। मान लीजिये, मेरे पास एक फरनीचर, एक टेबल है, और आपको इस टेबल को उप्योग करने के आवशकता है। मैं आपको ये टेबल भेचूंगा नहीं, बलकि एक प्रकार से मैं आपको इसे किराय पर दूँगा। आप एक निश्चित भुगतान के बदले में मेरे इस टेबल का उप्योग कर सकते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि लीज की जो ये विवस्था है, वो किसी संपत्ती को एक निश्चित अवधी के लिए किराय पर देने जैसी है। संपत्ती का जो स्वामी होता है, वो पट्टाकार कहलाता है, जबकि उसका जो उप्योग करता है, वो पट्टाधारी कहलाता है। तकनीक बड़ी जल्दी बदलती है, ऐसे में कोई कमपनी या वेवसा है, उस मशीन पर करोड़ो रुपे या लाखो रुपे खर्च करके खरीदने की बजाए, यह कोशिश करती है कि कहीं से वो मशीन उसे किराए पर मिल जाए, क्योंकि उसे पता है कि यदि आज हम करोड़ो खर्च करके खरीद भी लें, तो कुछ समय बाद तकनीक बदलने से यह मशीन बेकार हो जाएगी, ऐसे में ऐसी मशीनों का इस्तेमाल किराए पर लेके करना ही बहतर माना जाता है, इसके निमनलिखित लाब निकल कर आते हैं, सबसे पहला जो पट्टाधारा क्यानि जो अप बड़ा असान माना जाता है, तीसरा, पट्टा धारक द्वारा जो लीज का किराया भुकतान किया जाता है, उसे वो अपनी लाब की गणना में से घटा सकते हैं, क्योंकि यह एक व्याय है, तो यह एक परकार से उनकी कर को बचाने में, कर के भुकतान को बचाने में भी साह क्योंकि यदि मैं किसी से एक मशीन किराय पर ले रहा हूँ, एक प्रकार का मैं रिंड ले रहा हूँ, लेकिन वह व्यक्ति मेरे वेबसाइपर नियंतर नहीं पाएगा, तो इससे मेरे वेबसाइपर मेरा नियंतर कम नहीं होगा, इसी तरह इस प्रकार के समझोते से मेरी रिं कार के लिए भी एक अच्छी चीज होती है क्योंकि उसे अपनी संपत्ती को किसी को देना भी नहीं पड़ता है संपत्ती का स्वामित तो उसके पास ही रहता है और उसे एक निरंतर किराय भी मिलते रहता है इसकी कुछ सेमा इस प्रकार है कई बार इस ववस्था में संपत्ती की उप्योग पर कई प्रकार की रोग लगाई जाती है जैसे कि हो सकता है कि पट्टा धारक को संपत्ती में किसी प्रकार का परिवर्तन करने की अनुपती ना हो क्योंकि स्वामित्व तो पट्टा कार के पास ही है ना पट्टा धारक तो केवल उप्योग कर रहा है उसके पास उसका स्वामित्व अधिकार नहीं है तो वो उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं कर पाएगा दूसरा पट्टे के समझोते का नविनी करण ना होने पर व्यवसाई के संचालन में दिक्कत आ सकती है इसका आर्थ यह हुआ कि यदि एक व्यक्ती ने किसी दूसरे व्यक्ती से कोई मशीन मान लीजिये पट्टे पर ली थी अब यदि व्यक्ती उस समझोते को दुबारा से नहीं चालू कर रहा है जब उसका समय खतम हो जाए मान लीजे 5 साल के लिए था तो 5 साल खतम होने पर यदि व्यक्ती उस समझोते का नविनी करण नहीं करेगा तो पट्टा धारक के सामने एक समस्या खड़ी हो जाएगी या पट्टा धारक लीज अनुबंद को इसके अवधी से पहले ही समाप्त करना चाहता है तो इसके बदले में कई बार उसे एक उची राशी का भुक्तान करना पड़ता है चौथा पट्टा धारक कभी भी उस संपत्य का स्वामी नहीं बन पाता इस कारण उसे उस संपत्य का अवशेश मूल्य भी नहीं मिलता राशी का भुक्तान करने के बाद भी हम उस संपत्य के स्वामी नहीं बन रहे तो क्या फाइदा फिर इसका तो ये इसकी कुछ कम्या थी जिनका ध्यान रखते हुए सामान नेता है वेवसाय या कम्पनिया तभी इस समझोत्य की तरफ जाती है जब कोई बहुत बड़ी मशीन या संपत्ती हो जो निरंतर बदलती हो तो उस पर एक बड़ी राशी निवेश करने से अच्छा है उसे कुछ समय के लिए लीजपर या किराय पर ले लिया जाए बच्चों पूंजी का अगला श्रोत है सार्वजनिक जमा सार्वजनिक जमा उस स्थिती में प्राप्त किया जाता है जब एक संगठन सीधे जनता से धन जमा करके प्राप्त करते हैं सारुजनिक जमा पर साधारन ते बैंक जमा पर दिये गए ब्याज से उचे दर पर ब्याज दिया जाता है ताकि जनता आकरशित हो कमपनी में पैसे जमा कराने के लिए जब companies प्रकार के एक scheme ये योजना को लेकर आती है तो जो व्यक्ति संगठन में राशी जमा कराना चाहते हैं उन्हें इसके लिए एक form भरना होता है उस form के साथ राशी जमा करानी होती है इसके बदले में संगठन उन्हें एक जमा प्राप्थी की रसीद देता है जो कि उनके रिण का प्रमाण स्वरूप होता है कम्पनिया साधारणत है तीन वर्ष तक के लिए सार्वदनिंग जमा की राशी को आमंतरित करते हैं कम समय के लिए बड़ी राशी प्राप्त करने का यह एक अच्छा श्रोत है कि सीधा आप जनता से राशी जमा के रुपे प्राप्त करें अब इसके गुड यह है कि सबसे पहली बात तो यह है कि एक सरल प्रक्रिया है इस पर किसी प्रकार का प्रतिबंध या शर्ते नहीं होती जैसा कि बैंकों आदी से मिलने वाले रिण अनुबंदों में होती है दूसरा सार्वजनिक जमा पर किया गया व्यय बैंक वह वित्य संस्थाओं से लिए रिण की लागत से कम होता है तीसरा, सारवजनिक जमा आम तोर पर कम्पनी की परिसंपत्यों पर प्रभाव नहीं डालती क्योंकि इसके बतले में कम्पनी को अपनी संपत्यां गिरवी नहीं रखवानी पड़ती इसलिए सारुजनिक जमा लेने के बाद भी कम्पनी की परिसमपत्तियों को अन्य श्रोतों से रण जुदाने के लिए उपयोग में लाया जा सकता है जमा करताओं के पास वोट देने का अधिकार भी नहीं होता इसी कारण कम्पनी का नियंत्रन भी प्रभावित नहीं होता अब यदि इसकी सीमाओं की बात की जाए तो सबसे पहली बात यह है कि नई कम्पनियों के लिए यह एक मुश्किल काम होता है क्योंकि ज़रूरी नहीं कि जब कंपनी को जरूरत हो तो जनता सयोग करें कई बार जनता सयोग नहीं करेंगी तीसरा इसको जुटाना कठिन होता है खासकर यदि राशी बहुत बड़ी होतो इसलिए कंपनिया यदि थोड़े लंबे समय के लिए देखती हैं तो वह इसके बजाए अन्श पूंजी के उपर जादा भरोसा करती है यह किवल थोड़ी सीमित राशी और सीमित समय के लिए हो अब हम इस भाग के अंत में एक और श्रोत पर चर्चा करेंगे ताकि आप इन पांच श्रोतों पर घर जाकर अच्छे से पुनायाध्यान कर सकें वित्त का अगला श्रोत है वानिजिक पत्र यहां अल्प अवधी का एक वित्तेश श्रोत है हाला कि भारत में इसका प्रारं में एक अच्छी पहचान है ऐसी कंपनियों द्वारा अल्प अवधी के लिए बड़ी राशी जुटाने का एक अच्छा तरीका है यह एक गैर जमानती प्रतग्या पत्र होता है अर्थात इसके बदले में कंपनी अपनी किसे संपत्ती को जमाने ही कराती इसको गिरवी नह तो केवल बड़ी कंपनिया इसको जारी कर सकती है इसकी अवधी 90 दिनों से लेकर 364 दिनों तक ही हो सकती है वह सामान्यत है इसे एक फर्म द्वारा दूसरी फर्म को या बीमा कंपनियों को पेंशन योजनाओ या बैंकों को ही जारी किया जाता है आम जनता इसमें पैसा न इसके लाव यह हैं कि सबसे पहली बात तो इसे बिना किसी जमानत के बेचा जाता है इस पर किसी प्रकार की शर्ते नहीं होती इसके अलावा यह स्वतंतर रूप से हस्तान्तर्णिय होता है इसलिए इसकी तरलता अधिक होती है इसे बड़े असानी से हस्तान्तरित किया जा सकता है वह इसके अलावा इसमें कोशों की प्राप्ती अबाद गती से होती है इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है बार-बार इसका इसका इस्तमाल कर सकते हैं इसकी कुछ सीमाएं भी हैं जैसा कि हमने बार-बार बोला कि केवल अच्छे वित्य स्थिती वाली बड़ी कमपनिया या फर्मे ही इसका इस्तमाल कर सकती है नई फर्मों को इस प्रकार से धन नहीं मिलेगा दूसरा इस माध्यम से जो राशी जो टाई जा सकती है वह किसी भी एक समय में आपूर्ती करताओं के पास उपलब्द अतरिक्त रोकर तक सीमित एर्थात जो लोग कमपनी को पैसा दे रहे हैं जो फर्मे या जो बैंक कमपनी को पैसा दे रहे हैं जितना उनके पास होगा उस के अनुसारी तो company को मिलेगा अब इसमें जनता के पास जाके असीमित राशी तो प्राप्त नहीं कर सकते हैं तो एक सीमित राशी जो की राशी देने वालों के पास उपलब्ध अत्रिक्त रोकरता की सीमित है उतना ही इसमें प्राप्त कर सकते हैं ये इसकी कुछ मुख्य सीम तो बच्चों आज हमने पाच प्रकार के शुरोतों पर चर्चा की है इससे पहले हमने पूंजी के प्रकार वह पूंजी के शुरोतों के विभिन प्रकारों के वर्गी करण की भी बात की मैं चाहूंगा कि आप इन सभी शुरोतों पर गहन अध्यान करें इसको फिर से देखें क्योंकि ये सभी बहुत महत्वपूर्ण हैं आपके परिक्षा के दृष्टी कोण से भी इस अध्याय के अगले भाग में हम कुछ और बेहत जरूरी चीजों की बात करेंगे जैसे की शेर डिबेंचर यानि अन्शुवर इडपत्र जो की आपको आने वाले कक्षाओं में भी काम आएंगे तो आप आज के भाग में सीखे गई बातों को अच्छे से अध्यान करें ताकि आप अगले भाग में जब आएं तो आप नई चीजों को सीखने के लिए तयार रहें आज के इस भाग में इतना ही धन्यवाद दूर आप सीखे दूर के लिए बातों काम ओगले में जब आएंगे लिएस भाग में बातों कि आप आप लिए एंगे अजयवा है भाग में पास्टार रहे है